नमस्कार दोस्तो आपका हमारी यूट्यूब चैनल ग्यांदा नौलिश में हर देख स्वागत है दोस्तो आज हम आपके लिए एक बहुती महत्परुन जानकारी लेकर आए हैं इस मंत्र से मुर्दा भी हो जाता है जिन्दा लेकिन फूल कर भी न करें जब दोस्तो इस जानक कर लें किसी चैनल के माध्यम से हम जोतिश और वास्तो से सबंदित वे सभी प्रकार की जानकरे लेकर आएंगे जिनका आप उप्योग कर अपने जीवन में से दुखों कर्ष्टों और मसीवतों को दूर कर अपने जीवन और खरसंसार को सुख में बना सके दोस्तों दोनों मंत्रों में किसी भी एक मंत्र का सवालाख जब करके जीवन की बड़ी से बड़ी इच्छा को पूरा किया जा सकता है चाहे वो दुनिया का सबसे अमीर आदमी बनने की इच्छा हो या अपना पूरा भाग्य ही बदलना हो लेकिन बहुत कम लोग जानते हैं कि भारत को भी जिन्दा करना संभव है बशर्ते गुरु से इसका सही प्रयोग सीख लिया जाए हालंकि भारती रिशी मुनी इस मंत्र के जाब के लिए स्पष्ट रूप से मना भी करते हैं क्या है महामर्त्विंजे गायतरी संजीवनी मंत्र मंत्र यह है ओम होम जूम सहा ओम भूर प्रिशी शुक्राचारे ने इस मंत्र की अराधना निमन रूप में की थी जिसके परभाव से वैद देव दानव युद में विरगती को प्राप्थ हुए दानवों को सहजी जीवत कर सके महामर्त्विंजे मंत्र में जा हिंदू धरम के सबी 30 देवताओं आठ वसू ग्यारा रुद्र बारा अधित्य एक प्रजापती तथा एक वश्ट तथा ओम की शक्तियां शामिल हैं वहीं गायत्री मंत्र प्रान उर्जा तथा आत्मिक शक्ति को चमतकारिक रूप से बढ़ाने वुला मंत्र है विदीवत रूप से संजीवनी मंतर की साधना करने से इन दोनों मंतरों के संयुक्त परभाव से व्यक्ति में कुछी समय में विलक्षन शक्तियां उत्पन हो जाती है यदि वे निमत रूप से इस मंतर का जाब करता रहे तो उसे अश्ट सिधिया नव निदिया मिलती है तेथा मृत्यू के बाद उसका मुक्ष हो जाता है संजीवनी मंतर के जाब में पांच बातों का ध्यान अवश्या रखें नहीं पात जबकाल के दोरान पूरें रूप से साथ्विक जीवन जीएं तूसरी बात मंतर के दोरान साधा का मुख पूर्व दिशा की ओर होना चाहिए तीसरी बात इस मंतर का जाप शिव मंदिर या किसी शांत एकांत जगा पर रुदराक्ष की माला सही करना चाहिए चोथी बात मंतर का उचारन बिलकुल शुद्ध और सही होना चाहिए साथ ही मंतर की आवाज होटों से बाहर नहीं आनी चाहिए पांचवी बात जब काल के दुरान व्यक्ति को मास, शराब, सेक्स तसालने सभी तामसिक चीजों से दूर रहना चाहिए उसे पूरन बरमचारे के साथ रहते हुए अपनी पूजा करनी चाहिए क्यों नहीं करना चाहिए मा मुर्तिविंजे गैतरी संजीवनी मंतर का जाप? आईए बात करते हैं अध्यात्म भी ग्यान के अनुसार संजीवनी मंतर के जाप से व्यक्ति में बहुत अधिक मातरा में उर्जा पैदा होती है जिसे हर व्यक्ति सेहन नहीं कर सकता नतीजतन आदमी या तो कुछ सोजाब करने में ही पागल हो जाता है तो उसकी मृतिव हो जाती है इसे गुरू के सनिधे में सीखा जाता है और धीरे धीरे अभ्यास के साथ बढ़ाया जाता है इसके साथ कुछ विशेश प्रणयाम और अन्य योगिक क्रियाएं भी सीखनी होती है ताकि मंतर से पैदा हुई असी मृजा को संभाला जा सके इसलिए इन सभी चीज़ों से बचने के लिए इस मंतर की साधना किसी अनुभवी गुरू के दिशा नर्देश में ही करनी चाहिए तो दोस्तों ये थी आज की हमारी उशेश जानकारी उमीद है कि आपको ये जानकारी जूर पसंद आई होगी और पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर जूर करें और हमारे चैनल को ग्यानदा नौलिज को जूरू सब्सक्राइब करें इस विडियो को देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद और मिलेंगे अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ तब तक लिए क्या चाहेंगे नमस्कार